हेलो दोस्तों, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो अभी मॉर्निंग के पाँच बज चुके हैं और मैं सो करके उठ गई हूँ। तो यहाँ पर पहन रही हूँ स्वेटर क्योंकि ना सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। तो बस स्वेटर वेटर पहन लिया, थोड़ा सा फेस देख लिया है शीशे में और इसके बाद चलते हैं अपने काम में। तो पहले भरूँगी ताज़ा पानी गरम गरम, ज़्यादा नहीं भरूँगी क्योंकि ना, क्योंकि ये ना ठीक मतलब ठंडा हो जाएगा जब तक दिन निकलेगा। तो यहाँ पर ये जो समर की बटन है, जैसे हमारा पानी बंद होता है तो उसे चालू कर दिया, यहाँ पर बटन को चालू कर देती हूँ। इसके बाद जितना ठंडा पानी है उसे मैंने निकाल दिया, बाद में जो गर्म पानी आता है उसे भर ले रही हूँ। तो यहाँ पर कलसी में जो है तो नाश्ता के लिए हो जाएगा और ये जो टब में पानी है तो ये ये ना झाड़ू पोछा यूज़ में हो जाएगा। और बच्चे और अंश के पापा ये सभी लोग सो रहे हैं बस। तो अभी पानी भर लिया तो मुँह धो लेती हूँ पहले, इसके बाद फिर मैं पीऊँगी गर्म पानी। तो <clears throat> यहाँ पर जो है तो गर्म पानी से मुँह धुल लेते हैं। और पता ना ठंडे पानी में तो हाथ डालने का भी मन नहीं होता है क्योंकि ना बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही है, बहुत बहुत ज़्यादा धूप भी नहीं निकल रही है। तो बस फेस को धुल लिया, इसके बाद जा रही हूँ पानी गर्म करूँगी पीने के लिए। तो यहाँ पर किचन के जो है तो गेट बंद है, तो बस गेट खोल के और लाइट वगैरह जलाऊँगी। और थोड़ा सा ना सुबह जल्दी उठो ना तो अपने लिए भी टाइम मिल जाता है, जैसे पानी गर्म पीना है, थोड़ा सा रेस्ट ले लेते हैं, इसके बाद काम करते हैं तो सही रहता है, वरना फिर तुरंत उठो और तुरंत काम में लग जाओ तो <clears throat> मतलब दिमाग ना फ्रेश नहीं होता। तो यहाँ पर पानी रख दे रही हूँ गर्म उबलने के लिए, तब तक ये पानी थोड़ा गर्म होगा, तब तक मैं यहाँ पर फेस को पोंछ लेती हूँ। देखिए, और <laughs> अभी ना सो कर जगी हूँ ना तभी इसलिए ना मेरा फेस इस तरह दिख रहा है। तो हम सुबह ना जल्दी उठते हैं ना तो बहुत शांति का माहौल होता है ना, तो बहुत अच्छा लगता है, है ना, सुबह सुबह। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो अभी जस्ट सो करके और मुंह धुल करके आई हूँ, आपने देखा। तो बस अभी आई हूँ पानी गर्म आने के लिए, पानी गर्म हो जाए तो पी लूँ, इसके बाद जो है तो अपना काम करूँगी। और तो पानी गर्म कर लूँ, इसके बाद झाड़ू वाड़ू लगा लूँ जब तक लाइट। तो बस पानी गर्म हो गया तो यहाँ पर पानी जो है तो डाल लेती हूँ कप में, इसके बाद थोड़ी देर पीऊँगी। और पानी को ना मैंने छाना था तो बस पानी को यहाँ पर डाल करके बैठ कर थोड़ा आराम से पी लूँगी। इसके बाद फिर अपना झाड़ू वगैरह झाड़ू वगैरह लगाऊँगी। सबसे पहले काम ये रहता है कि मतलब गेट के बाहर झाड़ू लगाती हैं। और हमारे यहाँ ना ऐसा होता है कि मतलब पहले गेट के बाहर झाड़ू लगा के उरैन डालो और इसके बाद जो है तो अंदर का काम करते हैं, क्योंकि ना हमारे यहाँ ये हमारे यहाँ ना ये रिवाज है और पहले ही ये काम ना करो तो बुरा मानते हैं, बोलते हैं मतलब उरैन तक नहीं डाली और खाना बनाने लगे।
तो देखिए अभी ना अंधेरा है, अभी आपको मैं दिखाऊँगी और लोग ना जा रहे हैं। देखिए आ वहाँ पर ना जो रोड साफ़ करने वाले लोग आते हैं ना तो वहाँ पर आग जल रही है तो वही है और झाड़ू लगा दी थी। इसके बाद देखिए उरैन डालने आई थी तो लाइट ही कट गई। बस इसी परेशानी की वजह से ना मैं सुबह नहीं उठती हूँ, क्योंकि ना छः बजे तो लाइट कट जाती है तो फिर ना कोई काम करने में ढंग नहीं हो, ढंग नहीं पड़ता है, क्योंकि ना देखो अंधेरे में तो घर के अंदर काम कर नहीं सकते, अंधेरा होता है, बाहर भी अंधेरा है। तो मैंने गेट के बाहर उड़ैन डाल दी, इसके बाद चलो फिर देखती हूँ क्या करूँगी, वरना फिर से लेट ही जाऊँगी बस और कुछ काम नहीं करना है मुझे। <clears throat> तो अभी देखिए यहाँ पर ये बाबा आए थे सब्ज़ी बेचने तो यहाँ पर सुबह का टाइम है, सात बज चुके हैं और बाबा ना सेम लिए हुए थे तो मैंने इनसे ना अभी सेम लिए हैं और देसी सेम है, बहुत अच्छी बनती है ये वाली सेम और ये ना घर में ही लगाते हैं तो ये देखिए कितनी अच्छी हैं तो बस इनको धुल कर रख दूँगी तो इनका पानी छट जाएगा, तब तक मैं अपना दूसरा काम कर लूँगी। तो ये देखिए अच्छी है ना, देसी सेम है और यहाँ पर ना बच्चे भी उठ गए हैं मेरे दोनों। और ये ना ब्लॉग तीन चार दिन पहले का शूट किया था, अपलोड नहीं कर पाई क्योंकि ना बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है ना, बहुत बिल्कुल भी काम करने का मन नहीं हो रहा है और ना वीडियो शूट करने का मन हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये जो ये जो मैंने टब में पानी भरा था ना सुबह तो बस ये <clears throat> इसी से मैं सेम को धुल लूँगी और पोछा वगैरह मैंने अभी किया नहीं है तो अभी ना सीधे जा कर के चाय बनाऊँगी, इसके बाद पोछा वगैरह करूँगी। तो यहाँ पर मैंने सेम को धुल करके रख दिया है और अभी आ गई हूँ चूल्हे के पास तो यहाँ पर जो है तो बोरा बिछा देती हूँ। आज जैसे बच्चे बच्चे बैठ जाते हैं, मैं बैठती हूँ और ये भी बैठ जाते हैं। आँच में चूल्हे की आँच में हाथ पैर सेकने के लिए तो फिर धरती तो ठंडी होती है ना इस वजह से। तो <clears throat> यहाँ पर ये बर्तन वगैरह ना मुझे मेरा डेली का काम ये रहता है कि इतने बर्तन लेके जाओ, फिर उठा कर के इन्हें किचन में रखो इन्हें और फिर सुबह मतलब उठा के लेकर आओ, यही काम रहता है। पर कोई नहीं, हो जाता है मतलब जब हम चूल्हा में खाना बनाएँगे तो थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी ना। तो <clears throat> बस यहाँ पर ये सारी चीज़ें का मैंने इंतज़ाम कर लिया सारी चीज़ों का और चूल्हा जला लिया है, थोड़ा सा हाथ पैर सेकूँगी, इसके बाद चाय चढ़ा दूँगी तो चाय पकेगी और अंश यहाँ पर ले आया है जीरा <clears throat> चाय के साथ में खाने के लिए। तो बस ये भी मुझसे बातें कर रहा था तो हम दोनों लोग ऐसे मतलब बोल रहे थे। और आलू धुल करके भी ले आई हूँ और कढ़ाई भगोने में मैंने मिट्टी से लेई लगा दी थी क्योंकि ना आ, जो भगोना है ना जल जाए जल जाता है ना वैसे बिना मिट्टी लेई लगाए रखो ना तो जल जाता है तो फिर छूटते नहीं है इसका जो कालापन होता है। तो देखिए चूल्हा ना कितना ज़्यादा बुझ गया, बहुत ज़्यादा परेशानी होती जलाने में, लकड़ी नहीं है ना इस वजह से। तो बच्चे ना यहाँ पर खेल रहे थे और मैं बना रही थी अपना चाय और साथ में मैं सेमी भी तोड़ रही थी। तो ये देखिए सेमी तोड़ करके मैं रख रही हूँ। जो मतलब इनके जो धागे जैसे निकलते हैं ना रेसे, इनको निकाल के एक साइड कर दिया है, बस सेमी को तोड़ लिया है। तो चाय हमारी पक गई है, आप लोग भी आ जाइए मॉर्निंग की चाय पीने के लिए गर्मा गर्म।
तो यहाँ पर ना बच्चे बहुत देर से इंतज़ार कर रहे थे और मतलब कब चाय बनाए, क्योंकि ना अंश जीरा लेके आया था ना तो इन्हें ना खाने की बहुत जल्दी होती है, बच्चों की आदत ऐसी ही होती है। तो आप लोग भी आ जाओ मॉर्निंग की गर्मा गर्म चाय पीने के लिए। यहाँ पर मैंने चाय छान करके दे दी है बच्चों को और चाय ना थोड़ा ज़्यादा थी कप में तो इनसे बच्चों से ना पीते नहीं बनती तो इस वजह से फिर मैंने कहा कि थोड़ा कम कर देते हैं। तो चाय वाय पी ली थी, इसके बाद यहाँ पर कढ़ाई रख दी थी तो कढ़ाई गर्म हो गया था तो तेल डाल दी है हाँ सॉरी तेल डाल दिया है और इसके बाद जो है तो तेल भी गर्म हो गया है तो बस लहसुन थोड़ा मैंने ज़्यादा ही छीला था तो बस लहसुन को तेल में मैंने डाल दिया है और तेल, लहसुन को ना थोड़ा फ्राई होने के बाद मैंने निकाला भी था क्योंकि ना थोड़ा जैसे मुझे ना सर्दी जैसी लग रही थी तो इस वजह से ना मैंने लहसुन को फ्राई करके निकाल लिया है। तो मैं इसे ना ऐसे ही खाऊंगी क्योंकि ना लहसुन को जो है तो हम लोग तेल में फ्राई करके या भून के खाते ना तो इससे ना थोड़ा जुकाम जो है तो थोड़ा कम होती है। तो यहाँ पर लहसुन, प्याज और हरी मिर्च वगैरह फ्राई हो गई थी तो इसके बाद फिर मैंने आलू और सेम डाल दिए और इन्हें ना ढक दूँगी नमक डाल के तो ये अपना पकती रहेंगी, तब तक मैं अपना आटा भी लगा लूँगी। और आज ना मैं नहाया नहीं है क्योंकि ना सर्दी भी बहुत ज़्यादा है और दूसरी बात इस कारण से नहीं मैं नहाया क्योंकि ना मुझे ना गेहूँ और सरसों दोनों साफ़ करनी है तो इस वजह से मैंने कहा पहले जो है तो खाना बना देती हूँ, फिर इसके बाद जो है तो मैं साफ़ करूँगी गेहूँ और सरसों। तो यहाँ पर जो है तो सब्ज़ी मेरी आध पकी हो गई थी, इसके बाद फिर मैंने मसाले डाले और मसाले में मैंने नॉर्मली मसाले डाले हैं, हल्दी, धनिया, मिर्ची, गरम मसाला, सब्ज़ी मसाला और बस इन्हें ना अच्छे से चला करके ढक दूँगी और अपना मैं आटा भी लगा लूँगी साथ में। और देखिए धुआँ की वजह से ना थोड़ा साफ़ साफ़ नहीं दिख रहा है क्योंकि ना धुआँ इतना ज़्यादा हो जाता है जब चूल्हा जलता नहीं है ना तो फिर ना धुंधला धुंधला दिखने लगता है। तो यहाँ पर जो है तो सब्ज़ी मेरी पक रही है, तब तक मैं आटा लगा रही हूँ। शोर मत मचाओ। तो बस बच्चे ना शोर मचा रहे थे और मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, इस वजह से थोड़ा मैंने डांटा, सॉरी। और तो यहाँ पर जो है तो मैंने ना सब्ज़ी को बीच बीच में मैं चलाती गई हूँ तो सब्ज़ी मेरी पक गई है, आटा भी लगा के रख दिया है और सब्ज़ी को पलट के रख देती हूँ कढ़ाई में। और बस ये बर्तन रख दूँगी धुलने के लिए, अपना रोटियाँ बना लूँगी। तो आ जाओ आप लोग भी मॉर्निंग का खाना खाने के लिए। और पता है जब से अंश की छुट्टी हो गई है ना तब से मैं सुबह जो नाश्ता बनाती हूँ तो तो ही मैं दोपहर में खाना बनाती हूँ, वरना मैं सुबह को बना लेती हूँ, इसके बाद शाम को ही बनाते हैं, दोपहर में मैं कोई खाना नहीं बनाती हैं। और या फिर सुबह नाश्ता हो जाता है तो फिर दोपहर तक ही खाना पीना होता है, इस वजह से फिर मैं दोपहर में बनाती हूँ। पर बच्चों की छुट्टी चल रही है तो सुबह ही खाना बना लेती हूँ। तो देखिए कितनी बढ़िया फूली फूली रोटियाँ बन रही हैं। तो आप लोग भी आ जाओ खाने के लिए। अंश खा रहा है खाना, क्योंकि ना ये खेलने चला जाता ना तो फिर काफ़ी लेट हो जाता है खाना खाना।
तो बस खाना पीना हुआ, इसके बाद मैं गेहूँ साफ़ करने लगी थी तो मैंने आधी बोरी गेहूँ साफ़ कर लिया था। इसके बाद फिर मैंने कहा चलो आ, थोड़ा सा इनका भी वीडियो बना लेते हैं। तो बस गेहूँ साफ़ करने करके रख दूँगी। इसके बाद फिर मैं सरसों भी साफ़ करूँगी क्योंकि ना आ, सर्दी बहुत ज़्यादा और आज ना बिल्कुल भी धूप नहीं है। टाइम ना मुझे लगता है साढ़े ग्यारह का होगा, मैंने देखा नहीं है पर अपने अंदाज से बता रही हूँ। तो यहाँ पर जो है तो मुझे ना गेहूँ मतलब पच्चीस छब्बीस किलो के लगभग ही साफ़ करने होते हैं। इतने ही साफ़ करती हूँ, ज़्यादा नहीं साफ़ करती क्योंकि ना फिर वहाँ ले जाओ मशीन में तो उठाने और रखने में दिक्कत होती है। बाकी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ना ये साइकिल से रख आते हैं, पर उठा कर के रखो साइकिल के ऊपर तो ज़्यादा वज़न हो जाता है ना तो उठाने में दिक्कत होती है इस वजह से। तो यहाँ पर देखिए गेहूँ मैंने साफ़ कर दिया और 25 किलो से ज़्यादा है गेहूँ, मैं आप लोगों को बता देती हूँ क्योंकि ना त्यौहार के वजह से मैंने थोड़ा ज़्यादा ही गेहूँ को साफ़ किया है। तो बस ये जो मतलब जितने गेहूँ थे तो बस इन्हें साफ़ कर दिया फर्श से। इसके बाद मैं यहाँ पर सरसों लेकर आई हूँ तो बस सरसों को भी साफ़ करके रख दूँगी। तो गेहूँ तो ये अभी जो तो मशीन में रख कर आएँगे और सरसों को हम लोग ना जब तेल पिराते हैं ना मशीन में तो वहाँ पर ना बैठ के ही पिराना पड़ता है क्योंकि ना जैसे हम लोग साथ में मतलब कोई कोई ये आदत होती है ना कि जैसे बैठ के ना पिराओ ना तो मतलब थोड़ा बहुत कम तेल ना आ, कम कर लेते हैं निकाल लेते हैं तो इस वजह से बैठ के पिरा लेते हैं सामने तो सही रहता है। तो ये सरसों जो है तो साफ़ करके बोरी में भर दी हैं और मतलब होगी मतलब दो पसे मतलब दस बारह किलो के लगभग सरसों मैंने साफ़ किया था और इसके बाद अम्मा जी भी आ गई थी बैठने के लिए तो वो भी बैठी रही थी। और सरसों साफ़ करने के बाद यहाँ पर मैंने पोछा करने के लिए आ गई हूँ। पोछा मैंने कहीं नहीं किया, बस दोनों बरामदों में किया क्योंकि ना सर्दी बहुत ज़्यादा थी। तो इस वजह से ना मन भी नहीं कर रहा था क्योंकि ना नहाना था पर मुझे तो काफ़ी लेट भी हो रहा था तो फिर मैंने कहा चलो अब नहा लेती हूँ, कल करूँगी। तो चलिए नहा वहा कर आप लोगों से मिलूँगी। पोछा मैंने दो ही जगह किया है।
मैंने नहा लिया है और नहाने के बाद ना इनकी जैकेट पहनी हूँ क्योंकि ना मेरा स्वेटर ना बहुत ज़्यादा गंदा है और टाइम ना अभी साढ़े बारह बज चुके हैं तो मैं बनाने जा रही थी चाय क्योंकि ना बहुत ज़्यादा सर्दी है यार, धूप बिल्कुल भी नहीं है और मतलब धूप निकली ही नहीं है, हवा चल रही है ठंडी ठंडी तो इस वजह से मैंने कहा चलो नहा करके तुरंत चाय बना करके पीती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा सर्दी लग रही थी। तो बस जैकेट पहन ली है क्योंकि ना जैकेट ना बहुत ज़्यादा गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म। तो बच्चे खेल रहे हैं, ये बच्चों से बात कर रहे हैं। तो चलिए फिर मैं चाय चाय बना लेती हूँ। आज का मेरा वीडियो यहीं तक रहेगा। अगर आप सभी को अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और कल मिलूँगी एक न्यू ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।